स्टेज पे वरिष्ट नेता बेनों भाई तो मुझे इतने दिखनी नहीं आज प्रेस के हमारे मित्रों आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार इतना समय नहीं ठीक है आपको जो मेरी दादी इंद्रा गांधी थी आपके बीच में और उनके बीच में बहुत गहरा रिष्टा था इंद्रों कहनों से आपू जो इंद्रा माय होती तीना मा और तुम्रा मा मज़े आपू आदिवासी मंदर खुब गईरों नातो होतो दिल वालों नातो होतो बराबर आई का नहीं नंदुर बार वालों ता अखन मालूम से बराबर से ना इना बात पर थोड़ी थपने थोकी देना जुए अभी भी अभी भी आप अभी भी आप उनकी याद करते हो आज भी आपू तीनी याद करतला करता की नहीं मालूम से ना आज भी इसके बारे में आपके रिष्टे के बारे में मैं आपको एक छोटी सी कहानी बताना जाता हूं यह जे नातो से इंद्रा गांधी हत्या अपू तियाहरी एक गोठी ते कहना तयाहरी करतला गोठी कहना से ता अपू एक जब मैं छोटा था, मेरी दादी ने मुझे एक फोटो की किताब दी थी. जब मैं हनो तो इंदरी जी दादी होती, बाकुन मा, तो तीना एक फोटो रहतो ना, तीना काडी ने किताब होती पुस्तक होतो, तो ते इना अपलो होतो. और उस पुस्तक का नाम था, तेन्दू एक आदिवासी बच्चा. और वो, वो किताब मुझे सबसे अच्छी लगती थी. और वो किताब में वो आदिवासी बच्चे के बारे में किताब बोलती थी. लिखा हुआ था, और वो किताब समझाती थी कि आदिवासी बच्चा जंगल के साथ उसका क्या रिष्टा था. और हर दो तीन दिन में अपनी दादी को पकड़ लेता था और वो किताब उनसे पड़वाता था. ये हनो तो तो इंद्रा गांदी जी हाई दादी तील हादिन ये कहना रो जित कहना रो कि ये किताब हाई ये कहानी तूज में कहजे. उसमें बहुत सुन्दर फोटो थी. और लड़के के पास तीर कमान था वो मचली को मारता था. तो मैं बच्चा था मुझे बहुत अच्छा लगता था. और एक दिन मैंने दादी से पूछा किताब के बारे में पूछा, आदिवासियों के बारे में पूछा. और मैंने पूछा ये, आप मुझे किताब आपने ये मुझे दी, मुझे बहुत अच्छी लगती है, ये ये आपने मुझे क्यों दी? तो मैंने आए एक दिन पूछलो माम आए दादील कि ये जवाब दिया, क्योंकि ये ही हिंदुस्तान के असली मालिक है. तो दादी ने कहला, कि ये आपने अखा जा सेता, ये आपने असली आदिवासी ये जमिनन मालक है, इना वातों पर जोरदार आपने आवाब देनों सुगे. और अगर अगर तुम्हें मुझे बोला, अगर तुम्हें हिंदुस्तान समझना है, तो सबसे पहले तुम्हें आदिवासियों को समझना होगा, उनकी जिंदगी को समझना होगा, जंगल को समझना होगा, जल को समझना होगा. अगर तुम्हों या अख्ष हिंदुस्तान समझनों है तारी जिंदगी भी तुम्हों समझनों जुए तो पहले जाइन आदिवासी हाते तिंद्री जिंदगी तिंद्री संस्कृति तिंद्री काही रिती रिवाज अख्ष समझनों जुए ते तु समझना रो तो तुल जीव पुपन भी समझ नहीं सकते हो तुम्री अपूजी संस्कृति हाई ती समझे बगेर तुमु भारत देशन नहीं समझ शक्तला आंतिनान करता अधिवासिन अंदर जाइन संस्कृति समन्नों जुवे और लिवाद तिंद्री दादिन कहिं लिए मैं चोटा सा बच्चा था तो म यह बात भूल गया था मैं जब हानो थो तो तेतर गादी यह बात कर ली होती दिनान करता मैं यह बात तो वीरी गेलो होती हो कुछ साल पहले मैं उनके घर गया था उनकी म्यूजियम में मैंने वो किताब दिख गई मुझे और मैं हिंदुस्तान के हर नागरिक से यह कहना चाहता हूँ अगर आप हिंदुस्तान को सच मुच में समझना चाहते हो आपको हमारे आदिवासी भाई और आदिवासी बहन जो है उनका इतिहास उनका जीने का तरीका उनका जंगल से रिष्टा इन्वाइरमेंट से रिष्टा समझना होगा अगर तुम्हों अखो हिंदुस्तान समझने होए तो यह जा आपको के इतला बीराजाती वाला जय माने हाए तिया अखन आदिवासी जीवन समझना जोए तिन्दरी संस्कृती समझना जोए तेतारत असली जिन्दगीन वाद तुम्हों समझी शक्तला यह में लागे यह संदेश में आपना जोए क्यूंकि आप आपने ही इस धर्ती पे पहले पैर रखा था यह भारत भूमी जी धर्ती हाई अनि यह दुन्यान भी धर्ती हाई इना पर पहलो पग यह आदिवासी रखलो तो यह यह कहत लोग आदिवासीन रखलो तो कुछ समय पहले मैंने प्रधान मंत्री जी का एक भाशन सुना और उसमें प्रधान मंत्री जी ने एक निया शब प्रयोग किया वनवासी कुछ दिन पहले यह जे वड़ा प्रधान से मुख्य मंत्री पंतर प्रधान से यारी बोठलो दिल्ली वालो इनान भाषण कर लो एक दी, चिह आपू नाम मालूम से दिल्ली मोठलो कौन से, तो ते भाषण कर लोन आदिवासी ले एक नया शब्द आपलो, जे शब्द से वनवासी, आपूल मंजूर से के, आपूल मंजूर से के, अख्वम पोर्या जुवान उबरा से ता, मंजूर से क तुम्हों ये इन दो शब्द का मतलब बिल्कुल अलग है ये एक शब्द नहीं है आदिवासी कहता है कि आप लोग हिंदुस्तान के असली मालक हो वनवासी कहता है कि आप लोग जंगल में रहते हो मतलब वनवासी शेहर में नहीं रह सकता वनवासी हवाई जहाज में नहीं उड़ सकता वनवासी का बेटा एंजिनियर नहीं बन सकता वनवासी की बेटी डॉक्टर नहीं बन सकती वनवासी अर्थो काई होतलो जंगल मा रहना रो बीचारो एकलो चारी रहना रो अज तिना जे आधिकार से जे फक्तो जंगल मा रहना रो बस तिंद्रो पोईरो विमार मा बोठीन बोठलो आधिकारी नहीं बनना रो चे काई हिंदुस्तान में जंगल खतम हो गया उस दिन आप कहीं के नहीं रहे एक पक्की वाद कैतला कि जे दी जंगल खतम हो जाना रो ते दी आधिवासीन जिंदगी भी उद्ली जाना रही बराबर से का नहीं है आप उल मंजूर से नहीं बार और प्रधान मंत्रियों इनकी सरका हर रोज है आप से आपका जंगल चीन कर हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योगपतियों को दे रही हैं यह जे कानून बनान नें तयारी से आपको ग्राम समा मां ठराव करला से ता यह जो वड़ा प्रदान बोठलों से बंबाई वाल दिल्ली वालों पंत प्रदान यह रोज वन कानून विरोध मा वन जे उद्योगपति से तिंद्रों अप्लियान करता प्रयत्म करें रहलों से यह बाद करता हमारे लिए आप वनवासी कभी नहीं होगे आप सिर्फ आदिवासी हो आदिवासी रहोगे और यह जो देश है इसके आप पहले मालिक इस देश के आप पहले मालिक हो अगर आप पहले मालिक हो तो आपको अधिकार मिलने चाहिए सिर्फ जंगल और जमीन का अधिकार नहीं वो तो मिलना ही चाहिए मगर शिक्षा का अधिकार स्वास का अधिकार रोजगार का अधिकार धन का अधिकार यह सब आपके